हेलो नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। तो आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है आप सभी कैंडिडेट के लिए। तो बिहार आईटीआई एडमिशन यानी कि गर्ल्स एंड बॉयज़ दोनों देख लीजिए कितना रैंक तक जो है एडमिशन होता है, प्रूफ के साथ जो है आप सभी देख लीजिए। यहाँ पर जो है प्रूफ और फी कितना लगता है और भी कई महत्वपूर्ण जानकारियाँ इस वीडियो में मिलने वाला है। तो वीडियो अगर अच्छा लगे तो एक छोटा सा लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे कि कोई भी चेंज होता है तो आपको वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करा दिया जाएगा और आपको जानकारी सटीक मिलेगा हमारे चैनल द्वारा, और कोई भी इन्फॉर्मेशन हमारे चैनल पर गलत इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगा आप सभी को। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और समझते हैं डिटेल में और आप सभी को डाउट क्लियर करते हैं जो है प्रूफ के साथ, ठीक है। तो आप सभी देख सकते हैं ये जो है आईटीआई दीघा पटना का जो है एडमिशन स्लिप है और इसमें जो है फ़ी कितना लगा है तो यहाँ पर देख सकते हैं जो फ़ी टोटल फ़ी कितना लगता है तो बहुत ही कम लगता है। और आप सभी के मन में जो डाउट है वो ख़त्म कर लीजिए। यहाँ पर दस सौ अस्सी रुपया मात्र जो है फ़ी लगता है पूरे आईटीआई को कंप्लीट करने में। आपको एडमिशन में सिर्फ मात्र दस सौ अस्सी रुपया लगता है, ठीक है। रजिस्ट्रेशन में जो है पचास सौ रुपया जो है एक्स्ट्रा लिया जाता है तो वो बाद की बात है, ठीक है। लेकिन जो है आपको एडमिशन में सिर्फ और दस सौ अस्सी रुपया लगता है। और जो है काउंसलिंग में काफ़ी छात्र के जो है कमेंट आ रहे हैं जो काउंसलिंग में भी चार्ज लगता है, तो काउंसलिंग में कोई भी चार्ज नहीं लगता है। इसलिए जो है आप सभी काउंसलिंग जरूर कीजिएगा। कितना भी रैंक हो आपका, कितना भी अधिक रैंक हो, काउंसलिंग कीजिएगा तो आपके पास ऑप्शन रहता है जो है एडमिशन लेने का, ठीक है। तो ये सब चीज़ जो है ध्यान दीजिएगा आप सभी, ठीक है। और उस और जो है ये प्रूफ देख लीजिए जो कितना एडमिशन कितना हायर रैंक तक होता है। दो तीन प्रूफ आप सभी को जो है दिखाने वाले हैं गर्ल्स और बॉयज दोनों के लिए, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो है आईटीआई कैट 2023 में जो एडमिशन हुआ था वहाँ पर देखिए कितना रैंक अधिक था तो भी जो है एडमिशन हुआ था। तो यहाँ पर देखिए यूआर कैटेगरी में कितना है इनका, तो उनचालीस सौ जो है उनहत्तर जो है रैंक था यूआर कैटेगरी में, तो भी एडमिशन हुआ था। तो इसलिए आप सभी को घबराना नहीं है। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर ईबीसी कैटेगरी में जो है इनका कितना था, तो नौ सौ जो है 97 था, ठीक है, संतानवे था। तो इनका जो है एडमिशन हुआ था। और कौन सा ट्रेड मिला था तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो है कौन सा ट्रेड मिला था, तो यहाँ पर जो है इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक एनसीवीटी। तो आप सभी जो है एनसीवीटी लेने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। एससीवीटी पर जो है कम फोकस कीजिएगा, लेकिन एनसीवीटी ज़्यादा फोकस कीजिएगा, जो भी ट्रेड मिले, लेकिन जो है आपको एनसीवीटी लेने का प्रयास करना है, ठीक है। और ये जो है बिलोंग करते थे ई बी सी से, देख सकते हैं यहाँ पर जो है, तो इनका जो है एडमिशन हो गया था आईटीआई दीघा में, ठीक है। तो ये तो आप सभी के मन में डाउट क्लियर हो गया होगा जो कितना रैंक तक जो है एडमिशन होता है, ठीक है। और भी कई महत्वपूर्ण समझ लीजिए, इसमें जो है आपको हेल्प मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो इनका एडमिशन तो हो गया था। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है इसी को जो है बोला जाता है, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है प्रोविजनल सीट अलॉटमेंट ऑर्डर। जब एडमिशन हो जाता है, आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाता है, तो यही चीज़ मिलता है। और जो है आपको क्या होता है, तो ये चीज़ मिलता है आपको कॉलेज में जाकर के जो है एडमिशन लेने के लिए, ठीक है। तो यही चीज़ देख सकते हैं, यहाँ पर जो है एडमिशन हो चुका है। यहाँ पर ट्रेड नेम लिखा हुआ रहेगा आपका जो है इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक या जो भी ट्रेड में आपका एडमिशन होगा वो चीज़ लिखा हुआ रहेगा। तो प्रूफ ये देख लीजिए, जिससे कि आपके मन में जो भी डाउट होगा क्लियर हो जाएगा। और देखिए जब काउंसलिंग होता है तो उसके बाद जो एडमिशन कब लेना रहता है वो भी डेट इस पर अंकित रहता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो है इनका काउंसलिंग होने के बाद जो है डेट यहाँ पर मेंशन रहता है, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ रहता है जो जो भी डेट रहता है आपको इस डेट में जाकर के जो है एडमिशन ले लेना रहता है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं एडमिशन लेटेस्ट बाय यहाँ पर जो है दिया गया था, उस दिन जो है जा कर के एडमिशन आराम से आप हज़ार रुपया का जो है ले करके जाइए और एडमिशन वहाँ पर जो है ले सकते हैं। लेकिन हाँ, एक और डाउट आपके मन में उठेगा, देखिए यहाँ पर जो है कुछ लिखा हुआ है तो वो भी समझ लीजिए। देखिए यहाँ पर जो है पे बैंक ड्राफ्ट, तो ड्राफ्ट की आवश्यकता नहीं पड़ता है। और देखिए यहाँ पर जो है कैटेगरी के अनुसार छूट भी मिलता है, क्योंकि एडमिशन में देखिए यहाँ पर एससी और एसटी कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आपको जो है सात सौ नब्बे रुपया ही मात्र लगता है। तो अब बताइए खर्च कहाँ लग रहा है आईटीआई करने में? कहीं तो खर्च नहीं लग रहा है, गवर्नमेंट आईटीआई से करते हैं और आपको जो है स्कॉलरशिप भी जो है मिल जाता है। तो गर्ल्स का तो जो है अगर स्कॉलरशिप बाय the way जो है नहीं मिलता है, यानी कि अकाउंट और गलती हो जाता है तो उनको खोजा जाता है, बार बार रिपीट किया जाता है, तब जा कर के जो है उनका जो है पेमेंट ज़रूर से ज़रूर मिलता है, ठीक है। हमारे साथ जो कैंडिडेट थे तो उनका जो है नहीं हुआ था, अकाउंट नंबर ग्रामीण क्षेत्रों का था तो कुछ जो है शो नहीं किया था, लेकिन जो है बार बार टीचर हमें कॉल करके जो है पूछते थे जो उसका अकाउंट नंबर जो है भेजवा दो या जैसे हो कैंडिडेट को भेजवा दो कॉलेज में, तो ये सब चीज़ जो है उनको पैसा मिलना निश्चित है, ठीक है। तीन हज़ार रुपया मिलता ही मिलता है। तो ये आप सभी गांठ बांध लीजिए, जो आपको टेंशन नहीं लेना है आईटीआई करने में टेंशन नहीं, हाँ लेकिन पढ़ाई करना है, ढंग से करना है, क्लास करना है, ये सब चीज़ जो है आप कीजिएगा तो आपको बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए जो भी अदर कैंडिडेट है तो उनको जो है दस सौ अस्सी रुपया लगता है। तो यहाँ पर जो है प्रूफ हो गया होगा और जो है यहाँ पर ड्राफ्ट अगर बनवा के जाते हैं तो भी एडमिशन हो जाता है, और नहीं तो कैश भी आपका एडमिशन हो जाता है, कोई कंडीशन नहीं रहता है। लेकिन जो है यहाँ पर बोर्ड के द्वारा जो है अंकित रहता है, जो ड्राफ्ट के माध्यम से ही होता है। लेकिन आपको टेंशन नहीं लेना है, आपको जाना है बेफिक्र होकर के और जो है आपको पैसा लेकर के जाना है, एडमिशन आराम से हो जाएगा। तो चलिए दूसरा प्रूफ भी दिखा देते हैं जो कितना रैंक में जो है उनका भी एडमिशन हुआ था, ठीक है। और जो है एक और छात्र थे उनका देख लीजिए जिससे कि आपको हेल्प मिले। यहाँ पर देख सकते हैं अभिषेक कुमार जी थे जो कि कहाँ से बिलोंग करते थे, तो भागलपुर डिस्ट्रिक्ट से जो है ये बिलोंग करते थे, ठीक है। और इनको देखिए रैंक कितना था यूआर कैटेगरी में, तो यहाँ पर जो है देख सकते हैं पंद्रह सौ जो है एट्टी नाइन था, ठीक है। यहाँ पर जो है नवासी था, यानी कि पंद्रह सौ नवासी ट्रेड जो है you you are category में था तो भी जो है ट्रेड मिला था। और जो है सर्वेयर या इनका देख सकते हैं एनसीवीटी ट्रेड मिल गया था। और जो है इनको एसटी कैटेगरी में देखा जाए तो यहाँ पर जो है 73 लग रहा है जो इनका एससी कैटेगरी में था।
और उसके बाद देखिए यहाँ पर जो एक सप्ताह का जो है टाइम मिला था, ठीक है। यहाँ पर देखिए जो है अंकित था, ये जो काउंसलिंग हुआ था छब्बीस बारह दो हज़ार इक्कीस का हुआ था। और उसके बाद देख सकते हैं एडमिशन डेट जो रखा गया था यहाँ पर जो है बारह एक दो हज़ार बाईस रखा गया था। इनको जो है बारह एक दो हज़ार बाईस को जा कर के जो है कॉलेज में एडमिशन लेने लेना था। तो आप सभी जो है डाउट क्लियर हो गया होगा आप सभी का। अगर ज़्यादा भी रैंक हो तो एक और देख लीजिए एग्जाम्पल के लिए। उसके बाद जो है गर्ल्स होंगे उनको भी जो है काफ़ी मन में डाउट होगा, तो उनका भी जो है इसमें डाउट क्लियर हो जाएगा। देखिए यहाँ पर जो है ये देख सकते हैं, यहाँ पर जो है काउंसलिंग हुआ था तो इनका you female category में देखिए इनका कितना रैंक था जो है आठ हज़ार नौ सौ अड़सठ था, ठीक है। और यहाँ पर देख सकते हैं बीसी कैटेगरी में फीमेल कैटेगरी में जो है सत्ताईस सौ सत्रह था। और जो है आरसीजी में जो है इनका कितना था तो आठ हज़ार तीन सौ सोलह जो है रैंक था। और इसके बाद यूआर कैटेगरी में देखिए तो यहाँ पर जो है सोलह सौ तिरपन था। और उसके बाद बीसी कैटेगरी में देखा जाए तो 605 था। उसके बाद आरसीजी में देखा जाए तो 155 था। तो इतना अधिक रैंक होने के बाद भी जो है ऑफलाइन में काउंसलिंग में जो है इनका एडमिशन हुआ था और जो कि डब्ल्यू I T I में हुआ था और ये जो है मधेपुरा से जो है बिलोंग करते थे। तो बताइए जब इतना रैंक अच्छा नहीं होने के बावजूद भी रैंक में जो है एडमिशन होता है अधिक रैंक में भी, तो आप लोग को घबराना नहीं है, फॉलो ज़रूर करना है, ठीक है। जो भी प्रोसेस होगा उसको जो है कंप्लीट करते चलना है। हो सकता है आपका एडमिशन हो, अगर नहीं होगा तो वो जो है लास्ट जो है प्रोसेस है जब नहीं होगा, लेकिन जो है ऐसे भी क्या होना, अगर अधिक रैंक है तो अगर हो जाता है तो आपको फ़ायदा है, क्योंकि आने वाले दिनों में जो है कंपटीशन बढ़ने ही वाला है, क्योंकि कमने वाला कंपटीशन नहीं है। आज के डेट में और भी कंपटीशन बढ़ते जाता है। और हाँ, एक और चीज़ चीज़ जो है आप सभी को बताना चाहते हैं, काफ़ी छात्र जो कमेंट करते हैं और जो है रेलवे का तैयारी कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, अच्छी बात है, नो डाउट, लेकिन हाँ रेलवे का तैयारी कर रहे हैं उसके अलावे जो है आपको और भी चीज़ का जो है तैयारी करना चाहिए, क्योंकि जो है रेलवे का देख रहे हैं कंडीशन जो है एक बार जो है फॉर्म फिलअप होता है तो चार साल के बाद एग्ज़ाम होता है, तो ये सब चीज़ जो है आप सभी के माइंड में है अगर, तो आप सभी जो है इस माइंड को जो है हटाइए। और भी बहुत सारा क्षेत्र है, एसएससी हो गया, ये सब का जो है तैयारी कीजिए और जो है ग्रुप डी और जो है एएलपी के लिए भी करते रहिए, इसमें नो डाउट, लेकिन जो है और भी चीज़ों का जो है तैयारी कीजिए। और हमारे चैनल पर भी जो है आपको पढ़ाया जाएगा, तो उसको जो है चैनल पे ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एक बार, ठीक है, जिससे कि आपको ही बेनिफिट मिलने वाला है आने वाले दिनों में। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है ऑनलाइन काउंसलिंग हुआ था, तब देखिए क्या क्या डॉक्यूमेंट लगता है, ये भी इसमें क्लियर हो जाएगा आप सभी के मन में जो सवाल उठ रहा है। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो पार्ट ए और पार्ट बी जो है एप्लीकेशन ऑनलाइन फॉर्म, जो आप अप्लाई करते वक्त जो है part A part B form जो है डाउनलोड किए थे, वो चीज़ लगता है। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं मैट्रिकुलेशन जो है टेंथ का मार्कशीट लगता है, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं जो है पासिंग ईयर सर्टिफिकेट, यानी कि जो है टेंथ अगर पास किए होंगे तो आपको जो है दो साल बाद जो है सर्टिफिकेट आ जाता है स्कूल में, तो वहाँ से जो है आप सर्टिफिकेट मिलता है, वो भी ओरिजिनल जमा करना पड़ता है, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पर देख लीजिए जो I T I cat दो हज़ार जो है जो भी तेईस का होगा तो तेईस का Admit Card लगने वाला है। उसके बाद जो है रैंक कार्ड जो जारी किया गया है ये लगने वाला है आप सभी का। उसके बाद जो है यहाँ पर देख सकते हैं फीमेल, तो ये तो जेंडर येस नो में जो है कंप्लीट हो जाएगा, वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कास्ट सर्टिफिकेट जो है लगता ही लगता है, आप इधर देख सकते हैं वेरीफाई किया गया है कास्ट सर्टिफिकेट। उसके बाद जो है रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट यहाँ पर देख सकते हैं जो ये भी वेरीफाई, यानी कि जो है आपका ये सब जो है डॉक्यूमेंट होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट, हाँ तो इसमें काफ़ी छात्र को जो है डाउट आ रहे हैं, काफ़ी छात्र जो है इसकी समस्या हो सकता है आपको भी हो, तो देख लीजिए यहाँ पर थोड़ा समझा देते हैं जिससे कि आपको हेल्प मिले, ठीक है। तो देखिए आपके पास जो है एसएलसी अगर होगा तो अच्छी बात है, या सीएलसी होगा तो अच्छी बात है। अगर नहीं है, बाय the way आप एडमिशन ले चुके हैं एलेवेंथ में या ग्रेजुएशन में, तो आपके पास अगर फ़ोटो कॉपी भी होगा तो उससे भी जो है आपको काम चलाना है, ठीक है। और काउंसलिंग छोड़ना नहीं है, काउंसलिंग में जाना है, आपका हो एडमिशन या नहीं हो वो बाद में डिसाइड किया जाएगा, वहाँ पर निर्भर होगा। टीचर अगर एक्सेप्ट करते हैं तो आपका एडमिशन हो जाएगा, आपका साल बच जाएगा, ठीक है। तो आप जो है काउंसलिंग में ज़रूर जाइएगा, ठीक है। और अगर निकलता है तो निकाल लीजिएगा, और आपके पास अगर फ़ोटो कॉपी होगा तो उसी को लेकर के जो है आपको काउंसलिंग में जाना है, ठीक है। ये समस्या जो है काफ़ी छात्रों को, बहुत सारे छात्रों को जो है आ रहा है, जो सर हमारा कॉलेज में जमा है कैसे होगा, एडमिशन होगा या नहीं होगा। तो आपको घबराना नहीं है, जाना है, बोलिएगा वहाँ पर जो है सर हमारा जमा हो चुका है कॉलेज में या स्कूल में जहाँ भी है, तो आपको वहाँ से निकाल के दे देंगे अगर एडमिशन हो जाता है तो। अगर एडमिशन नहीं होता हम वहाँ से निकाल लेते हैं तो दिक्कत होता है सर, इसलिए जो है वहाँ एडमिशन हो जाएगा आईटीआई में तो आपको जो है वहाँ से निकाल के जमा कर देंगे कॉलेज में, आप जो है डॉक्यूमेंट वेरीफाई कर दीजिए, ठीक है। और यह वहाँ पर ये नहीं बताना जो यूट्यूबर कोई बता रहे हैं, ऐसा चीज़ नहीं बोलिएगा, नहीं तो जो है सर लोग को जो है ज़्यादा वहाँ पर गुस्सा आता है, वो कौन होता है ये होता है। लेकिन आप सभी को जो हेल्प कर रहे हैं, जो हमारे साथ ऐसा हुआ था, काफ़ी छात्र जो है हुआ था, तो इसलिए जो है आप सभी को बता दे रहे हैं, ठीक है। तो जिससे आपको हौसला बुलंद रहे, आप लोग घबराए नहीं, ठीक है। और एडमिशन हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। उसके बाद यहाँ पर देखिए एज क्राइटेरिया, तो एज जो है कुछ ट्रेडों के लिए जो है होता है अठारह साल से ऊपर तो दिया जाता है ट्रेड। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं जो है मैक्सिमम क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया तो आपको टेंथ पास होना ही है, तो ये तो आराम से होंगे आप सभी छात्र। और अलॉटमेंट लेटर जो जारी किया जाता है, जो आपको ऑनलाइन डाउनलोड करना होता है, वो चीज़ लगता है, ठीक है। और उसके बाद देख लीजिए यहाँ पर जो है टेंथ पास जो है मैथ और साइंस, और यहाँ पर देखिए फॉर इंजीनियरिंग ब्रांच यस, तो यहाँ पर जो है एज क्राइटेरिया के अनुसार जो है ये सही है। तो ये देखिए इतना ही डॉक्यूमेंट लगता है, इसके अलावे भी कुछ लगता है तो आपको जो डॉक्यूमेंट से रिलेटेड वीडियो जो है आपको दे दिया गया है हमारे चैनल पर, उसको जा कर के एक बार ज़रूर विजिट कर लीजिएगा। और जो है आईटीआई कॉलेज भी दिखाया गया है तो उसको भी जा कर के एक बार देख लीजिएगा। काउंसलिंग सेंटर भी उसी में दिखा दिया गया है। ऑफलाइन अगर काउंसलिंग होगा तो पटना में होगा, और जो ऑनलाइन होगा तो आपके डिस्ट्रिक्ट में कहीं ना कहीं जो है अलॉटमेंट लेटर जारी होगा, तो उस पर जो है अंकित रहेगा, तो वो चीज़ जो है वहीं पर आपका काउंसलिंग हो जाएगा, तो आपके डिस्ट्रिक्ट में हो जाएगा तो ज़्यादा बढ़िया होता है, क्योंकि काफ़ी छात्र समस्या में पड़ जाता है जो पटना आएंगे, कहाँ रहेंगे, कैसे रहेंगे, कितना बजे से, तो पटना में जो है दस साढ़े दस बजे से जो है काउंसलिंग स्टार्ट हो जाता है। तो ये जो है पटना आने का चांस जो है ऑफलाइन अगर होता है, ज़्यादा रैंक है तब जा कर के होता है, लेकिन जो है अगर आपको अलॉटमेंट लेटर मिल जाता है ऑनलाइन में ही तो आपको फ़ायदा है, आपके डिस्ट्रिक्ट में जो है काउंसलिंग हो करके आपको एडमिशन हो जाएगा आराम से वहाँ पर। एक और चीज़ आप सभी देख लीजिए, जो ऑफलाइन काउंसलिंग होता है तब जा कर के देखिए यहाँ पर जो है यही चार्ट जो है ओपन रहता है, आपका जो है टेबल पे रखा हुआ रहता है। और यहाँ पर देख सकते हैं ये जो है जमुई का जो है काउंसलिंग हो रहा था, वहाँ पर से जो है ये चार्ट का जो है फ़ोटो क्लिक किए थे। तो इस चार्ट को जो है फ़ोटो क्लिक करने में जो है हमें जो है सर ने डांटा था, ठीक है। और वहाँ पर सर डांटे थे और बोले थे मोबाइल छीन लिया, छीन लो इसे, जो है इसको थाना में दे दो। तो देखिए हमारे साथ ऐसा घटना हुआ था, लेकिन जो है हमारे टीचर वहाँ पे उपलब्ध थे जो कि हमें जानते थे और वो जो है हमारे क्लास टीचर थे। तो उन्होंने कहा था जो हमारा ही कैंडिडेट है वो गलती से, तो उसी समय जो है ये फ़ोटो को जो है डिलीट कर दिया गया था, लेकिन जो है रिसाइकलिंग बिन में था तो ये जो है मैंने रिकवर कर लिया था, ठीक है। तो ये सब चीज़ जो है आप लोगों के लिए जो है इतना मेहनत करते हैं तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। और ये घटना हो गया था, उसके बाद जो है हमारे सर से हमें सॉरी बोलना पड़ा था, जो है कॉलेज में जा कर के जो है सॉरी बोल दिए थे। सर जो बोले कोई बात नहीं, चैनल चलाते हो तो अच्छी बात है, लेकिन ऐसा नहीं मतलब देख देखे टीचर तो नहीं करना चाहिए था। तो देखिए ये सब प्रॉब्लम फेस करना पड़ा है हमें, तब जा कर के जो है आज आप लोग को जो है इतना हेल्प कर रहे हैं। तो चलिए एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और अच्छा लगे तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा, जिससे कि हमें भी जो है और हौसला मिले, ठीक है। और यहाँ पर समझ लीजिए, देखिए इलेक्ट्रीशियन और यहाँ पर देख सकते हैं फीटर, तो ये सब में जो है ट्रेड देख सकते हैं कैटेगरी के अनुसार जो है जीरो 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 जीरो, तो ये सब जो है जीरो शो हो रहा है तो फुल हो चुका है। लेकिन यहाँ पर देख सकते हैं एस एम क्यू कोटा का जो है वैकेंट भी है, इसमें भी देख सकते हैं एस एम क्यू कोटा का वैकेंट रह जाता है, ठीक है। तो एस एम क्यू कोटा का जो भी छात्र है उनको जो है एडमिशन हो जाएगा, उनको घबराना नहीं है, उनको एडमिशन आराम से हो जाएगा। और ये इधर भी देख लीजिए, यहाँ पर जो है देख सकते हैं फीटर का जो है एन सी वी टी में जो है यहाँ पर जो है देख सकते हैं जो है एक सीट यहाँ भी बच जाता है, यहाँ भी देख सकते हैं बचा हुआ है एस एम क्यू कोटा का। तो देखिए आप सभी का जो है एडमिशन हो जाता है ऑफलाइन में, अगर अच्छा रैंक रहता है तो हो जाता है, अगर बाय द वे नहीं होता तो कोई बात नहीं, अगर ज़्यादा रैंक है तो आप ऐसे भी नहीं हो सकता है, लेकिन जो हो जाए तो आपके लिए बेटर है, ठीक है। तो ये सब चीज़ ध्यान रखिएगा। यहाँ पर देख सकते हैं आई सी टी सी एम का जो है इधर सीट है, उसके बाद देख सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक है, उसका ड्राफ्टमैन सिविल का है। तो ये सब ट्रेड जो है डिस्ट्रिक्ट वाइज जो भी ट्रेड रहता है डिस्ट्रिक्ट वाइज, तो पटना डिस्ट्रिक्ट में जो है बाईस ट्रेड है, हो सकता है इस बार जो है सीट बढ़ाया गया है, कुछ ट्रेड भी बढ़ा होगा, लेकिन जो है आपके डिस्ट्रिक्ट में जो भी ट्रेड होगा आप अपने अनुसार जो है सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। और एडमिशन ज़रूर लीजिएगा, क्योंकि जो है एक साल बर्बाद करने से कोई फ़ायदा नहीं है आज के डेट में। और जब भी जॉब के लिए भागना है तो टेक्निकल में भागिए। अगर टेंथ पास कर गए हैं आप सभी जो है तो इंटर पास कर गए हैं, उसके बाद जो है ग्रेजुएशन के पीछे मत भागिए, भागना है तो टेक्निकल डिग्री के पीछे भागिए, M B A, M C A, N I T, I I I T ये सब करने के पीछे भागिए तो जॉब का ज़्यादा चांस है। इंजीनियरिंग के लिए ये सब में जो है जॉब है, लेकिन जो है ग्रेजुएशन करके जो है अब चार साल का होने जा रहा है तो ये सब में जो है फंसने से कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। जो है टेक्निकल डिग्री ले करके उसके बाद जो है ग्रेजुएशन कर लीजिए तो ज़्यादा फ़ायदा होगा आप सभी के लिए। तो ये सब जो है महत्वपूर्ण जानकारियाँ हैं, आप सभी को जो है बता देते हैं, जिससे कि आपको हेल्प मिले। पूरा फुल वीडियो अगर आप सभी देखते हैं तो आपको जो है हेल्प ज़रूर मिलेगा। और जो है एक और देख लीजिए लास्ट में जो है यहाँ पर देख सकते हैं इनका भी जो है यूआर कैटेगरी में कितना था तो ग्यारह सौ बावन था, और एससी कैटेगरी में जो है देख सकते हैं दो सौ सड़सठ था, तो भी जो है एडमिशन हो गया था। और इनको जो है मैकेनिस्ट मिला था एनसीवीटी ट्रेड, ठीक है। और ये जो कैंडिडेट थे जो आईटीआई दीघा पटना के थे। तो देखिए ये सब चीज़ से जो आपका सॉल्व हो गया होगा प्रॉब्लम, और काफ़ी माइंड में अगर सवाल चल रहा होगा तो सॉल्व हो गया होगा आई होप। तो देखिए आप सभी को घबराना नहीं है, जो भी प्रोसेस होगा उसको कंप्लीट करते चलना है और जो है आपको एडमिशन लेना है, ठीक है। तो चलिए इतना वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और जो है हंसते रहिए मुस्कुराते रहिए, और कोई भी इन्फॉर्मेशन हो तो हमें भी बताइएगा। और जो है आप सभी जो है चैनल पे विजिट करके एक बार ज़रूर देख लीजिएगा सभी वीडियो, जिससे कि आपको हेल्प मिले, हौसला मिले, और घबराना नहीं है, आपको एडमिशन हो जाएगा, ठीक है। लास्ट लास्ट तक जो है प्रयास करना है, जो एडमिशन ले लेना है। तो चलिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching this video.